अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का, और आप देखना शुरू कर चुके हैं TheDebate. बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH की राजनीति बहुत दिलचस्प है और मैं कई बार कहता हूं कि इससे बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। क्यों? जब हम कल कह रहे थे कि निष्पक्ष चुनाव होने के, निर्विरोध चुनाव होने के आसार हैं, अचानक से BJP ने आठवां प्रत्याशी राज्यसभा में उतार दिया। चुनाव हो गया है दिलचस्प। BJP के पास नौ वोट कम है, अब वो उसको क्रॉस वोटिंग के बगैर BJP का प्रत्याशी जीतेगा नहीं। चुनाव बहुत ही जोखिम भरा हो गया है दोनों के लिए, BJP की इज्जत और Samajwadi Party का विधानमंडल दल, दोनों पर खतरा मंडरा रहा है। आज चर्चा इसी विषय पर। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH की राजनीति से हमें बहुत कुछ सीखा जा सकता है और सीखना चाहिए भी। तब जब प्रतिद्वंदी थोड़ा कमजोर हो, उसके किले में दरार हो, और वही सही वक्त होता है हमले का। BJP ने हमला कर दिया, सात नॉमिनेशन कल कराए, लगा कि निर्विरोध चुनाव होगा, लेकिन आठवां प्रत्याशी आज उतारकर BJP ने अपने इरादे जाहिर कर दिए हैं। यानी अब आठ तीन ग्यारह, ग्यारह प्रत्याशी, दस सीट, चुनाव अवश्यंभावी है अगर किसी का पर्चा खारिज नहीं हुआ तो। ऐसा अनिल दुबे का दावा है, मेरा नहीं। तो अगर दस पर्चे, दस प्रत्याशी निर्विरोध, दस सीट, ग्यारह प्रत्याशी, चुनाव होगा, तो क्या होगा फिर पर्चे के मूल्यांकन के पश्चात? अब तय है कि चुनाव होगा, ये तय है कि अब वोटिंग होगी। तो बहनों भाइयों, वोटिंग हुई तो क्या होगा? इसके परमुटेशन और कॉम्बिनेशन पर चर्चा करनी चाहिए। भारतीय जनता पार्टी और उनके सहयोगी दल प्लस उनकी जो बाहर से मदद कर रहे हैं, इन सबको अगर जोड़ लेंगे कितने हुए? 288। अपोजिशन और उनके सहयोगी प्लस उनके समर्थकों को जोड़ लेंगे, टोटल कितने? 110। इनमें से दो विधायक हैं वो जेल में बंद हैं, रमाकांत यादव और दूसरे हैं इरफान सोलंकी, ये जेल में हैं। BJP के समर्थक दल में से भी एक जेल में बंद है, एसबीएसपी के विधायक मुख्तार अंसारी के बेटे, वो भी जेल में हैं। तो तीन को ये माइनस करिए, और तीन विधायकों की मृत्यु के पश्चात सीटें रिक्त हैं। दुद्धी, उनको सजा हो गई है रेप के एक मामले में, तो टोटल चार सीट रिक्त हैं, तीन विधायक जेल में हैं। अब चुनाव भाई साहब फंस गया है। Samajwadi Party को अपने तीसरे प्रत्याशी को अगर जिताना है, सैंतीस वोट विधायकों का एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में चाहिए, फर्स्ट प्रेफरेंशियल वोट। आंकड़ों पर गौर करिएगा, मैं तो रट के आया हूं, आप भी रटो, क्योंकि इसी में खेल है।
फर्स्ट प्रेफरेंशियल वोट में SamajwadiParty के पास कितने वोट कम पड़ रहे हैं? तीन। एक PallaviPatel नाराज हैं, चार, यानी चार विजिबल वोट कम है। तो सपा को फर्स्ट प्रेफरेंशियल के कितने वोट हुए? तैंतीस। BJP के पास कितने हैं? बीस। नौ कहां से आए हैं? RLD से। लेकिन ये सहयोगी दलों के भी हैं। BJP तो अपने साथ पहले अपने विधायकों से क्लियर कराएगी, ये सहयोगी दल वालों को बाद में लाएगी। और यही वोट जाएंगे किसको? संजय सेठ को। तो अगर सत्ताईस से उनतीस भी आते हैं तो फर्स्ट प्रेफरेंशियल में सपा के पास कितने हैं? तैंतीस, थर्टी थ्री। तो अब कम से कम सात से आठ वोटों पर दांव लगाना पड़ेगा। जब तक सात से आठ वोट क्रॉस नहीं होंगे संजय सेठ नहीं निकल सकते। और SamajwadiParty को अपना किला बचाना है तो उसको अपने विधायक इंटैक्ट रखने पड़ेंगे ताकि सेकंड प्रेफरेंशियल वोट से निकल जाए। तो ये रणनीति से ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात घेराबंदी की है। बहुत वक्त के बाद राज्यसभा के चुनाव में दिलचस्पी जगी है, थोड़ा मज़ा आएगा, entertainment भी होगा। हमारे विधायक लोग भी काफ़ी दिनों से काफ़ी कुछ परेशान हैं, उनको भी थोड़ा कुछ ठीक ठाक होगा। भाई बड़े बड़े लोग चुनाव लड़ रहे हैं तो थोड़ा कुछ मामला भी बड़ा बड़ा ही होगा। राजा भैया की भी भूमिका इंपॉर्टेंट होगी, दो एमएलए हैं उनके पास, BSP वालों को भी दावत दी जाएगी जिनके पास एक है। और ओम प्रकाश राजभर, हमें लगता है ऐसा कि अब उनकी बहुत लंबे समय से चली आ रही मांग, सत्ताईस तारीख अगर वोटिंग होती है तो उसके पहले राजभर का काम तो हो जाएगा, वरना राजभर भी इतना आसान नहीं है कि इतनी आसानी से वो किसी को वोट दे दें। इसलिए अब आने वाले कुछ दिनों तक UTTAR PRADESH में अपने विधायकों की हलचल पर नज़र रखिएगा। कुछ स्टेटमेंट सुनिए।
राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव में आठ प्रत्याशी घोषित किए हैं। आपस में बातचीत करके, विचार विमर्श करके निर्णय लिया है और जो विधानसभा का नंबर गेम है वो हमारे पक्ष में है।
संजय सेठ SamajwadiParty से राज्यसभा सदस्य रह चुके हैं, लेकिन वो दगा करके भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए थे और ऐसे दगाबाजों को भाजपा ने अपना आठवां प्रत्याशी इस उम्मीद से उतारा है कि वो SamajwadiParty में कोई सेंध लगा पाएंगे। तो भारतीय जनता पार्टी समाजवादियों को नहीं जानती, समाजवादी कभी भी दगाबाजों को माफ नहीं करते।
जनता ये देख रही है कि उनका उद्देश्य सिर्फ चुनाव जीतना है, लेकिन किसके लिए चुनाव आप जीत रहे हैं? इस देश की जनता का तो काम कर नहीं रहे, सिर्फ अपने उद्योगपति मित्रों के लिए सत्ता में बैठ रहे। तो जनता उनको हटाने जा रही है। UTTAR PRADESH में भी जो राज्यसभा चुनाव है उसमें भाजपा को सबक मिलेगा।
बहनों भाइयों, आज की डिबेट महत्वपूर्ण है, तथ्यों पर है और आंकड़ों पर है। और मैं आपको फिर सजेशन दे रहा हूं डिबेट शुरू करने से पहले कि कलम कागज निकाल लीजिए और आंकड़ों पर गौर करिएगा, यही आंकड़े बाद में वोट में तब्दील होंगे। समीर सिंह BJP के प्रवक्ता हैं, दीपक रंजन Samajwadi Party से हैं, प्रियंका गुप्ता यूपी में Congress की प्रवक्ता हैं, अनिल दुबे राष्ट्रीय लोकदल से हैं, पीयूष मिश्रा एसबीएसपी के प्रवक्ता हैं और ब्रजेश शुक्ला जाने माने पत्रकार UTTAR PRADEsh के राजनीतिक मामलों के, और VIRENDRA SINGH जी हमारे स्टेट हेड। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद इस।